हेलो स्टूडेंट, इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं differential equation के एक फॉर्म Exact differential equation के बारे में कि अगर इस तरह के कोई इक्वेशन अगर गिवन है तो उसका सॉल्यूशन हम निकालेंगे कैसे। तो चलो हम इसको आगे स्टार्ट करते हैं। अगर Exact differential equation की अगर हम बात करें तो हमारे पास कोई एक फंक्शन है, उसको हम इस तरह से डिफ्रेंशिएट करें कि अगर हम उसमें किसी भी टर्म को ना तो हम एलिमिनेट करें और ना ही उसे रिड्यूस करें, तो जो हमें differential equation मिलेगी वो एक Exact differential equation type होगी। ठीक है, तो यहाँ पर जो डेफिनेशन है वो बोल रही है differentiation of its general solution, मतलब फंक्शन जिसको हम डिफरेंशिएट करेंगे विदाउट एनी एलिमिनेशन और reduction of term is known as the exact differential equation. ठीक है, अब ये होगी किस तरह की, तो ये हमारे पास रेड बॉक्स में एक इक्वेशन का टाइप लिखा हुआ है m x y d x plus n x y d y equal to zero. तो यहाँ पर जो m है वो x और y दोनों का फंक्शन है, यहाँ पर n x और y दोनों का फंक्शन है। इसका मतलब जो भी मेरा फंक्शन गिवन होगा हमें डिफरेंशिएट या डिफरेंशियल हमें निकालना है, तो वो बेसिकली क्या होगा, x और y दोनों का फंक्शन होगा। ठीक है, चलो अभी यहाँ पर एग्जैक्ट की जो differential equation है ये तो टाइप मिल गई कि हाँ इस टाइप का होगा। क्या ये एग्जैक्ट होगा भी? इसका मतलब ये है कि हमें कंडीशन इसमें फुलफिल करना होगी। अगर वो कंडीशन फुलफिल होती है तो ये जो गिवन इक्वेशन है वो Exact differential type equation होगी। ठीक है, तो क्या है वो कंडीशन? कंडीशन ये है कि अगर मैं m का पार्शियल डिफरेंशियल निकालूं y के रेस्पेक्ट में और n का पार्शियल डिफरेंशिएशन निकालूं x के रेस्पेक्ट में, तो ये जो इक्वेशन हमारी गिवन है वो पूरी तरह से Exact differential equation होगी। ठीक है, चलो तो अब इसको प्रूफ को थोड़ा देख लेते हैं कि ये कंडीशन किस तरह से हमें मिलती है। ठीक है, सपोज हमने अभी बात की कि हमारा एक फंक्शन है f जो x और y दोनों का फंक्शन है इज इक्वल टू c। ठीक है, चलो हम इसका डिफरेंशिएशन निकालते हैं। तो हम इसका डिफरेंशियल निकालेंगे d f x comma y equal to c का डिफरेंशियल क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि कांस्टेंट है। अब ये दोनों का ही फंक्शन है, x और y दोनों का, तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, पार्शियल हेल्प से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, dx plus del f upon del y के रेस्पेक्ट में निकालेंगे dy is equal to zero. ठीक है, अगर हम ये मान लें कि हमारा ये जो m x, सॉरी हम थोड़ा सा इस तरह से, ये जो हमारा ये है m x y, ये बेसिकली किसके बराबर है, इस f के बराबर है, f dx के बराबर है। ठीक है, और ये जो एन एक्स वाई होगा ये किसके बराबर है, ये इसके बराबर है। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको लिख लेते हैं। तो अगर हम इसको लिखें तो हम कहेंगे कि हमारा जो m x कॉमा वाई है वो basically del f upon del x के बराबर है, वहीं हमारा n x y ये किसके बराबर है, del f upon del y के बराबर है, ठीक है। अब इसमें हम इसको एक बार और डिफरेंशिएट करते हैं दोनों को, एम एक्स वाई और एन एक्स वाई दोनों को। कैसे करेंगे, हम बोल देते हैं इसको कि डेल एम अपॉन, अभी जो एक्स वाई की फॉर्म में हमें ये किसकी इक्वल मिल रहा है, del f upon del x की फॉर्म में मिल रहा है। तो हम क्या करते हैं, एम को वाई के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। अगर करें तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर, ये डेल स्क्वायर एफ हो जाएगा, क्योंकि हम इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं हम, वाई के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा डेल वाई। ठीक ऐसे ही अगर मैं एन को करूं किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट, ठीक है, तो क्या मिलेगा मुझे, del square f upon del x del y, ये मिलेगा। अगर हम गौर से देखें, गौर से देखें तो ये जो del m upon del y है, इसका differential del n upon del x के इक्वल निकल रहा है। तो ये इसकी क्या बन गई, एक एसेंशियल कंडीशन हो गई कि अगर आपको ये इक्वेशन गिवन है तो आपको ये कंडीशन निकालना जरूरी है। अगर ये कंडीशन फुलफिल होगी, ये वाली कंडीशन अगर फुलफिल होगी तो हमारी जो इक्वेशन होगी वो Exact differential equation होगी। अब इसका सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे हम, सॉल्यूशन निकालने के लिए हम ये फॉर्मूला याद रखेंगे कि हमें दो टाइप हम इसको निकाल सकते हैं। पहला, y कांस्टेंट लो और एम एक्स वाई का x के साथ या x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करो और n टर्म्स में से आप क्या हटा दें, x वाली जितनी भी टर्म्स हैं उन्हें आप एलिमिनेट कर दें, उन्हें आप हटा दें। तो बाकी जो बची टर्म्स हैं उन्हें हम क्या करेंगे, y के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो ये एक हो गया। सपोज हो सकता है कि m का जो इंटीग्रेशन है x के रेस्पेक्ट में वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो, निकालने में थोड़ा सा टिपिकल हो, तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, अब m में ऐसे कंपोनेंट देखेंगे जिनमें y का टर्म्स नहीं आता, उन्हें हम x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। और दूसरा इंटीग्रेशन करेंगे हम n का y के रेस्पेक्ट में और x को हम मान लेंगे कांस्टेंट, ठीक है। यहाँ पे क्या मानेंगे हम, y को कांस्टेंट मान लेंगे और n की टर्म में अगर n के लिए हम कैलकुलेट कर रहे हैं या n को इजीली कैलकुलेट या n का इंटीग्रेशन हम इजीली कर पा रहे हैं तो वहां पे हम x को कांस्टेंट मान लेंगे, ठीक है। अगर m, दोबारा से उसको सिंप्लीफाई कर देते हैं थोड़ा सा, m का अगर इंटीग्रेशन कर रहे हैं इजीली अगर हो पा रहा है तो y को कांस्टेंट रखो, ठीक है। और अगर n का इंटीग्रेशन बहुत इजीली हो पा रहा है तो x को कांस्टेंट रख दो। तो ये दो जो फॉर्मूले हैं, दोनों फॉर्मूले के हेल्प से हम इसका सॉल्यूशन कैलकुलेट कर सकते हैं, सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात? चलो तो अब हम न्यूमेरिकल को देखते हैं कि Exact differential equation किस तरह से सॉल्व होती है, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है y square minus x square d x plus two x y d y equal to zero. तो डेफिनेटली ये किसका फॉर्म बना रहा है, ये m d x plus n d y is equal to zero का ये फॉर्म बना रहा है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे कि यहाँ पे जो m है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, y square minus x square को रिप्रेजेंट कर रहा है। साथ ही साथ जो n है वो किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, टू एक्स वाई को।
क्या हमारा काम अभी हो गया? नहीं, यहाँ पे हमें क्या निकालना है, इसकी Exact differential equation की कंडीशन हमें निकालना है। अगर वो कंडीशन फुलफिल होती है तो हमारी गिवन इक्वेशन कैसी है, Exact differential type equation है। उसी के बाद हम जो सॉल्यूशन है, जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था सॉल्यूशन का, उसे हम अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, चलो तो यहाँ पे हम निकालेंगे डेल एम अपॉन एम को किसके रेस्पेक्ट में निकालते हैं, वाई के रेस्पेक्ट में। एम को किसके रेस्पेक्ट में निकालेंगे हम, वाई के रेस्पेक्ट। ठीक है, वाई के रेस्पेक्ट में निकाला, ठीक है, तो वाई के रेस्पेक्ट में निकालो। Del y is equal to del upon del y, y square minus x square. अगर हम यहाँ पे इसे कैलकुलेट करेंगे तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पर, यहाँ पे मुझे मिल जाएगा टू वाई, एक्स तो कांस्टेंट हो जाएगा तो जीरो हो गया। ठीक है, अब क्या निकालना है हमें, del N upon del x को निकालना है। ठीक है, तो del upon del x two x y क्या मिल जाएगा यहाँ पे हमें, यहाँ से भी मिल जाएगा टू वाई। तो यहाँ से क्लियरली हम देख सकते हैं कि del m upon del y equal to क्या है, del n upon del x है। तो ये कैसी इक्वेशन है, Exact differential type equation. अब हम यहाँ पर जो फॉर्मूला था सॉल्यूशन का वो हम यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। क्या है वो फॉर्मूला, एक बार देखते हैं दोबारा से। हम पहले फॉर्मूले को ले लेते हैं क्योंकि यहाँ से इजीली कैलकुलेट हो जाएगा ये। Integration m x y d x, y constant रहेगा इसमें। ठीक है, हम इसको लिख देते हैं वाई, तो कांस्टेंट रख के हमें एम एक्स वाई को इंटीग्रेट करना है किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट, प्लस पूरा नहीं लिखते हम यहाँ पे लिख देते हैं not x N x comma y, और इसे किसके रेस्पेक्ट में निकालना है, वाई के रेस्पेक्ट में। ठीक है, y is equal to c. ठीक है, अब यहाँ पे इसकी जो टर्म्स हैं वो हम लिख देते हैं। एम की जो टर्म्स है वो है मेरे पास y square minus x square d x के रेस्पेक्ट में निकालेंगे, प्लस अब यहाँ पर हमें एन एक्स वाई इस तरह से निकालना है कि इसमें एक्स वाली कोई भी टर्म नहीं होना चाहिए। पर अगर हम इसे गौर से देखें जो टू एक्स वाई है इसमें एक्स की टर्म आ रही है, पर हमें टर्म कौन सी चाहिए जिसमें एक्स की टर्म नहीं हो। तो क्या लिखेंगे हम इसकी जगह, क्योंकि ऐसी कोई भी टर्म एन के पास अवेलेबल नहीं है, ऐसी कोई भी टर्म अवेलेबल नहीं है जिसमें एक्स ना हो, तो हम इसको लिख देंगे zero, d y is equal to. ठीक है, अब हम इसका इंटीग्रेशन निकाल लेते हैं, क्योंकि जो y है हमारा वो क्या है, कांस्टेंट है, तो हम इसको लिखेंगे integration y square d x minus integration x square d x is equal to c. ठीक है, वाई स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट है, तो वाई स्क्वायर को बाहर ले लो, क्या बचेगा d x minus x square d x equal to c. अब पूरे को हम इंटीग्रेट करने कर लेंगे, यहाँ पर क्या मिलेगा मुझे, यहाँ पर वाई स्क्वायर एक्स माइनस, यहाँ क्या मिलेगा x cube upon three is equal to c. तो ये आ गया हमारा सॉल्यूशन। ठीक है, क्या मिल गया हमारा, ये आ गया सॉल्यूशन। तो ये इस तरह से हम इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं।
अभी एक न्यूमेरिकल और लेते हैं ताकि ये और थोड़ा सा हमारा क्लियर हो पाए, ठीक है, ये मेथड हमारा थोड़ा सा और क्लियर हो, तो हम एक न्यूमेरिकल और ले रहे हैं। तो हमारे पास ये न्यूमेरिकल है x under root one minus x square y square minus y d y plus x plus y under root one minus x square y square d x, ठीक है। अब जरा इस इक्वेशन को हम गौर से देखें तो इसमें ऑर्डर हमें रिवर्स मिल रहा है। कैसा मिल रहा है, मतलब चेंज मिल रहा है, रिवर्स ऑर्डर रिवर्स नहीं मिल रहा, हम कहेंगे इसको जो ऑर्डर है वो चेंज मिल रहा है। हमारा जो स्टैंडर्ड ऑर्डर है वो बोलता है m d x plus n d y, हमें डी वाई पहले मिल रहा है, डी एक्स बाद में मिल रहा है, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चाहो तो उसे रीअरेंज कर लो, नहीं तो यहीं से सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, स्टेप बाय चलते हैं, हम इसको रीअरेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो हम इसको रीअरेंज करेंगे तो कैसे लिखेंगे उसको, x plus y under root one minus x square y square लिखेंगे, ठीक है, d x plus x under root one minus x square y square minus y, क्या लिख देंगे इसको हम, डी वाई लिख देंगे, ठीक है, लिख दिया। अब यहाँ से हम आइडेंटिफाई कर लेंगे एम और एक्स मिल ही रहा है यहाँ से, ठीक है। एम कितना मिल रहा है, एम मिल रहा है x plus y under root one minus x square y square मिल रहा है। कैपिटल एन की अगर मैं बात करूं तो क्या मिल रहा है, x under root one minus x square y square minus y मिल रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन हमें करना है, इसका पार्शियल डिफरेंशियल हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम पार्शियल डिफरेंशियल निकालते हैं, डेल एफ अपॉन वाई के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो del upon del y bracket में लिखेंगे x plus y under root one minus x square y square, हो गया, ठीक है। अगर हम इसका पार्शियल डिफरेंस निकालेंगे तो x जो है वो कैसा है, कांस्टेंट, ये जीरो हो जाएगा। क्या बचेगा मेरे पास, ये बचेगा y under root one minus x square y square मिलेगा। अब इसका हमको डिफरेंशिएशन निकालना है। अब मुझे क्लियर दिखाई दे रहा है कि y के रेस्पेक्ट में हमें डिफरेंशिएशन निकालना है, तो ये y और ये वाला फंक्शन ये दोनों कैसे हैं, मल्टीप्लिकेशन में आ रहे हैं, तो डिफरेंशिएशन का जो मल्टीप्लिकेशन वाला फॉर्मूला है वो हम इसमें अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ इसे सेकंड फंक्शन, इसे मान लेता हूँ मैं फर्स्ट फंक्शन, ठीक है। वन टू भी निकाल सकते हैं, ऑर्डर वही आएगा, पर मैं इसको वन इसको टू मानूंगा, ठीक है। आप इसे y को वन मान सकते हैं, इसको टू मान सकते हैं, रिजल्ट में कोई चेंज नहीं आने वाला, वही आएगा, ठीक है। चलो अब हम इसको कर देते हैं डिफ्रेंशिएट, तो one minus x square y square multiply में वन मिलेगा यहाँ पर, वन प्लस, अब क्या बोलते हैं हम, सेकंड फंक्शन को एज इट इज छोड़ेंगे और हम डिफरेंशिएशन किसका निकालेंगे, under root one minus x square y square का हम डिफरेंशिएशन यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, क्या आएगा, one minus x square y square plus y. इसे अगर हम कैलकुलेट करें तो ज़रा देखो अंडर रूट के अंदर वाला फंक्शन है तो हमें मालूम है इस तरह के डिफरेंशिएशन को किस तरह से सॉल्व किया जाता है। कैसे करते हैं सॉल्व, वेरिएबल चेंज करके। अंदर का जो पूरा वेरिएबल हमें दिखाई दे रहा है one minus x square y square, इसे किसी एक डिफरेंट वेरिएबल से रिप्लेस कर दो और फिर जो अंदर आएगा उसका क्या करो, अलग से डिफरेंशिएशन निकाल लो। ठीक है, तो क्या मिलेगा यहाँ पर अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिलेगा two under root one minus x square y square. अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, one minus x square y square का फिर से डिफरेंशिएशन निकाल लेंगे तो वन जीरो हो जाएगा, माइनस वाई के रेस्पेक्ट में निकाल लें तो ये एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई वाई हो जाएगा। ठीक है, अब इसे कंप्लीटली कैलकुलेट कर लें। अच्छा टू और भी आएगा साथ में इसके, माइनस तो साथ में रहेगा ही, माइनस वाई स्क्वायर है ना, तो ये हो जाएगा टू। ठीक है, ये वाला टू और ये वाला टू दोनों कैंसिल हो गए। ठीक, रिजल्ट हमें जो मिला वो मिला under root one minus x square y square minus x square y square upon under root one minus x square. ये मिल गया हमें del m upon del y. अब क्या कैलकुलेट करें, del upon del x, del n upon del x, इसे हम कैलकुलेट करते हैं। Del upon del x, bracket में हम लिखेंगे क्या है ये, x under root one minus x square y square minus y. ठीक है, तो क्या मिला, डेल अपॉन डेल एक्स मिला x under root one minus x square y square, और ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस जीरो हो जाएगा। अब जरा ये देखो, ये बिल्कुल कैसा है, ये बिल्कुल वैसा ही जैसा हमने m के इस फैक्टर के लिए हमने कैलकुलेट किया था। जरा देखो इसको, बस x की जगह क्या आ गया, y आ गया। अगर यहाँ पे y आ रहा है तो यहाँ भी y आ रहा है। अब जरा यहाँ देखो, यहाँ x आ रहा है तो यहाँ भी क्या आ रहा है, x आ रहा है। ऐसे केस में मेरा जो इंटीग्रेशन निकलेगा सेम निकलेगा, under root one minus x square y square minus x square y square upon under root one minus x square y square हो गया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो del m upon del y is equal to del n upon del x हो गया। तो ऐसे केस में मेरा ये जो कंडीशन है वो हमारी सेम आ रही है, तो कंडीशन सेम आ रही है तो हमारी जो गिवन इक्वेशन है वो कैसी है, Exact differential equation है। सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, सेम वही फॉर्मूला हम इसमें यूज कर लेंगे, हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला ये है y constant m dx, ठीक है, y को कांस्टेंट रखना, m की वैल्यू रख देते हैं, m का फंक्शन क्या है हमारे पास, x plus y, x plus y under root one minus x square y square, one minus x square y square, ठीक है। और क्या है ये, इसके रेस्पेक्ट में निकालना है हमें, dx के रेस्पेक्ट में हमें कैलकुलेट करेंगे, तो ये आ जाएगा dx प्लस, अब हमें टर्म चाहिए n में, कौन सी वाली, जिसमें x अवेलेबल नहीं होना चाहिए। तो देखें जरा n में ऐसा कुछ है, हाँ, केवल ये हमें माइनस वाई हमें ऐसा मिल रहा है जिसमें x का टर्म अवेलेबल नहीं है, बाकी में है, तो बाकी को हम क्या करेंगे, यहाँ से हम कंसीडर इसे नहीं करेंगे, सिर्फ माइनस वाई को ही कंसीडर करेंगे। तो minus y d y is equal to zero. अब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे पूरा, ठीक है। अगर यहाँ पे हम इसको इंटीग्रेट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, इसको हम अलग अलग इंटीग्रेट करते हैं, x dx इंटीग्रेशन होगा plus integration y under root one minus x square y square d x minus, ये क्या आ जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी एक्स स्क्वायर अपॉन टू मिलेगा, ठीक है। प्लस इसे इंटीग्रेट कैसे किया जाए, इसको इंटीग्रेट करने के लिए अपन क्या करते हैं, y, क्योंकि यहाँ पे y कांस्टेंट हमने क्या मान रखा है, m कंसीडर हम कब कर रहे हैं, m को कंसीडर कर रहे हैं, साथ ही साथ हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि इसमें जो y वाली टर्म है वो कांस्टेंट रहेगी, तो y वाली टर्म कांस्टेंट है तो y को बाहर निकाल लो, ठीक है। और एक और जो यहाँ पे दिख रहा है वाई स्क्वायर, इसे भी बाहर निकाल लो, ठीक है। अंडर रूट से अगर बाहर निकालोगे इसको तो क्या मिलेगा मुझे आपको, ये एक मिनट, इसको अपन ऐसे लिख लें, डॉट वाई बाहर कर लें इसका, एक वाई हमने यहाँ से वाई स्क्वायर कॉमन लेंगे, वाई स्क्वायर बाहर निकालेंगे तो अंडर रूट से वाई बाहर आएगा केवल, ठीक है। तो ये वाला कांस्टेंट और इसका एक वाई, ये बाहर हो गए दोनों, ठीक है। अब अंडर रूट में क्या मिलेगा, वन अपॉन Y square minus x square d x minus y square upon two, ये मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें इक्वेशन मिल गई x square upon two plus y square under root one upon y square minus x square d x minus y square upon, ठीक है। अब इससे हम सॉल्व कर लें अगर तो हमारा पूरा आंसर हमें मिल जाएगा। अच्छा, इक्वल टू जीरो नहीं, सॉरी जीरो नहीं, सी चलेगा, कांस्टेंट सी, ठीक है, सी चलेगा, सही कर लेना इसको, करेक्ट कर लेना इसको, ये सी चलेगा, ठीक है। अब वाई कांस्टेंट है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं इसका, इसका जो फॉर्मूला टाइप है वो कुछ ऐसा है, a square minus x square d x के टाइप जैसा, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, x upon two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a, ठीक है, ये फॉर्मूला इसका होता है। तो अगर ये आ गया तो इस फॉर्मूले की जो भी इंफॉर्मेशन है, इस, इस इंटीग्रेशन की जो भी इंफॉर्मेशन है वो इसके अंदर अपन पुट कर देते हैं, ठीक है। तो क्या मिलेगा, अच्छा यहाँ पे हम आप पुट करें और साथ में सॉल्व भी करते चलते हैं। तो जरा देखो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, साथ में लिख लेते हैं इसको। क्या मिलेगा, ये मिलेगा हमें x square minus y square upon two, सीधा सीधा मिल जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर ब्रैकेट में ये पूरा मिलेगा एक्स अपॉन टू, ठीक है, under root a square minus x square मतलब one upon y square minus x square, ठीक है, और साथ में क्या मिल रहा है हमें plus a square upon two, a square क्या है यहाँ पे one upon y square, a square की जैसे, जैसे बिहेव कर रहा है तो one upon two y square हो जाएगा, sine inverse x upon a क्या है वन अपॉन वाई, ठीक है, ए क्या है वन अपॉन वाई है, ये आ गया इज इक्वल टू सी, ठीक है, पूरी वैल्यू आ गई हमारी, ठीक है। अब क्या करें, अब इसको और सॉल्व करते हैं, तो x square minus y square upon two plus y square को अंदर मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, और साथ में काम करते हैं, जरा देखो अब कैसे सॉल्व करना है इसको थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। इस वाई स्क्वायर को हम पूरी इक्वेशन के अंदर मल्टीप्लाई करें, साथ ही साथ इस वाई स्क्वायर को वापस से एलसीएम लेके मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लें, तो एक साथ ही पूरा हमारा जो सॉल्यूशन है वो मिल जाएगा, ठीक है। क्या मिलेगा, ये मिलेगा मुझे y square x upon two, under root में अगर मैं वैल्यू कैलकुलेट करूं तो मिलेगा मुझे one minus x square y square upon y square. अब यहाँ थोड़ा सा रुकते हैं, देखो जरा अंडर रूट में क्या आ रहा है, डिनोमिनेटर में वाई स्क्वायर आ रहा है, इसे बाहर निकाल सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। जब हम इसे रूट से बाहर निकालेंगे तो सिर्फ क्या बचेगा, अंडर रूट में रह जाएगा one minus x square y square और वाई यहां से बाहर आ जाएगा, ठीक है। इस वाई स्क्वायर से ये वाई, सॉरी ये हम कह सकते हैं इस वाई से वाई स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। अगर ये कैंसिल हो गया तो बचा क्या यहाँ पर, सिर्फ वाई बचा, ठीक है। कहानी समझ में आ गई। इस वाई स्क्वायर का सीधा मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो बचा क्या अंदर, one upon two sine inverse, ये क्या हो जाएगा x y is equal to c हो जाएगा। आगे वैल्यू अब जरा देखो नीचे क्या आ रहा है, पूरे में टू एल सी एम लो और इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, कहाँ चला जाएगा ये, सी के साथ चला जाएगा, ठीक है। लिख देते हैं, देखेंगे तो क्या मिलेगा हमें, x square minus y square plus x y under root one minus x square y square plus sine inverse x y is equal to two c. ये आ गया सॉल्यूशन। तो इस तरह से हम Exact differential equation का सॉल्यूशन कैलकुलेट कर सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा ध्यान ये रखना होगा कि आपको डिफरेंशियल और इंटीग्रेशन के प्रॉपर फॉर्मूले याद हों, ठीक है। अगर कोई ऐसा स्टेप, कौन सा वाला स्टेप साहब, ये वाला स्टेप अगर फंस गया, क्या मैं फॉर्मूला यहाँ पर याद नहीं है, तो आप इसका सॉल्यूशन आगे कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे। तो अगर ऐसा कोई न्यूमेरिकल आ गया जिसमें इस तरह के फॉर्मूले यूज हो रहे हैं, तो ये सारे जो फॉर्मूले टाइप हैं वो याद होना कंपलसरी है, ठीक है। इसका और कोई अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि आप इसको ड्राइव नहीं कर सकते। एग्जाम के टाइम पे अगर इसे ड्राइव करने बैठोगे तो ये बहुत लेंथी हो जाएगा, आपका टाइम बहुत कंज्यूम करेगा, इसलिए फॉर्मूले याद कर लिए जाते हैं। तो इस तरह के फॉर्मूले आपको याद होना चाहिए। उम्मीद है ये वीडियो समझ में आ गया होगा, तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।